सो हेलो एवरीवन तो अभी मैंने जब पोल किया था ये पता करने के लिए कि किस सब्जेक्ट पे वीडियो होनी चाहिए तो उसमें बहुत लोगों के वोट्स आए, सबसे ज़्यादा वोट्स आए मैथ्स वाई ग्रुप के लिए। लेकिन मैं आज PHYSICS ले रहा हूँ क्योंकि PHYSICS का अभी तक एक भी वीडियो नहीं आया। मैंने मैथ्स के कई दो तीन चैप्टर करवा चुके हैं पहले, लेकिन PHYSICS की एक भी वीडियो नहीं है और बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी PHYSICS की, इसलिए मैंने सोचा कि PHYSICS से ही चालू किया जाए। तो आज मैं DIMENSIONS के बारे में बात करने वाला हूँ। तो चैप्टर हर बुक में मतलब PHYSICS में चैप्टर वन जो आपको मिलता है वो DIMENSIONS का ही होता है। मैंने और एक एक दो क्वेश्चन इसका पक्का आपके एग्ज़ाम में आता है, एक क्वेश्चन तो पक्का आता है DIMENSIONS का, ठीक है। तो मैंने इन लोगों को देखा है DIMENSIONS रटते हुए, जैसे कि फॉर एग्जांपल फोर्स का M L T minus two, work का M L square T minus two. तो आपको ये रटना नहीं है, बस मैं यही बताने वाला बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि आपको ये चीज़ें रटनी नहीं है। जब मैं चैप्टर्स करवाऊँगा तो मैं बताऊँगा कि आपको DIMENSIONS कैसे निकालना है। आपको किसी, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको फोर्स का डायमेंशन बैठ के रटना नहीं है M L T minus two. आपके, आपको पता होना चाहिए कि फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है। फोर्स का फॉर्मूला होता है एम ए, एम का यूनिट होता है के जी और एक्सेलरेशन का होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो यहीं से आपको बनाना है कि एम एल और टी माइनस टू। आपको कोई चीज़ रटना नहीं है, क्योंकि देखिए फोर्स ये तो बेसिक सा मैं एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, लेकिन वहाँ पर आपके एग्जाम में कैसे आएगा, मैग्नेटिक फील्ड का DIMENSIONS बताइए और जो परमिटिविटी का आप बताइए डायमेंशन, तो हार्ड हार्ड आते हैं वहाँ पर, जो कि आप रट नहीं पाएंगे। रटने का प्रयास तो करेंगे लेकिन अपना टाइम बर्बाद करेंगे, और वहाँ पर क्योंकि आप बहुत ज़्यादा टफ हो जाएगा आपके लिए, आप वहाँ पर कंफ्यूज जाएंगे कि यहाँ पर पावर टू थी या थ्री थी। तो मैं आपको जब चैप्टर वाइज करवाऊँगा तो वहीं पर बताऊँगा कि आपको डायमेंशन कैसे इसका याद रखना है, ठीक है, और रटना नहीं है। और यकीन मानिए जब मैं बताऊंगा तो आपको एक भी डायमेंशन रटना नहीं पड़ेगा। आप अगर वहाँ पेपर में आएगा तो आप आसानी से डायमेंशन निकाल लेंगे। आपको सिर्फ फॉर्मूला पता होना चाहिए। फॉर एग्जांपल जैसे कि एफ इज इक्वल्स टू होता है one upon four pi epsilon naught Q Q naught Q square आप बोल लो अपॉन आर स्क्वायर. ये होता है फॉर्मूला इलेक्ट्रोस्टैट्स का होता है। इलेक्ट्रोस्टैट में आप पढ़ते हो ये फॉर्मूला जो दो चार्जेस के बीच में लगता है। तब जैसे कि यहाँ पर एप्सिलॉन not होता है तो इसकी आपको यूनिट कैसे निकालनी है, फॉर एग्जांपल के तौर पर बता दूँगा मैं आपको कैसे पढ़ाऊँगा जब मैं ये कवर करवाऊँगा ये सब सारे चैप्टर्स। तो फोर्स की होती है M L T minus two coulomb. यहाँ पर आपकी चार्ज की बताऊँगा कि, कि यूनिट क्या होती है, और डिस्टेंस की बताऊँगा जैसे मीटर होती है, तो आपको कैसे अरेंज करके एप्सिलॉन not को उधर ले जाना है और कैसे यूनिट्स को अरेंज करके सीधे इनसे DIMENSIONS निकालना है। आपको रटना बिल्कुल नहीं, अगर आपने अभी तक भी रट रहे हैं तो रटिएगा मत, वहाँ पर आप नहीं कर पाएंगे अगर रट के जाएंगे तो। सिर्फ मैं यही बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि आपको रटना नहीं है। और जब भी जो भी मैं चैप्टर करवाऊँगा उसके पहले पूरा हर फील्ड का, फॉर एग्जांपल मैं इलेक्ट्रिक फील्ड चैप्टर करवा रहा हूँ तो उसका डायमेंशन मैं बता दूंगा वो कैसे निकालना है, रटना नहीं है, ठीक है।
तो बस यही बताने के लिए मैंने वीडियो बनाई थी, इसमें कोई मैं आज पढ़ा नहीं रहा हूँ डायमेंशन। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो कर लीजिए, और वीडियो शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ। धन्यवाद।